हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर दो सॉल्व करेंगे। कल मैं क्वेश्चन नंबर एक सॉल्व किया था, आज क्वेश्चन नंबर दो सॉल्व करूंगा। क्वेश्चन नंबर दो में है Duighat bahupad ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्या है। देखिए, क्रमशः दिया हुआ एक शब्द, क्रमशः मतलब रेस्पेक्टिवली, कहता है कि शून्यांकों का योग तथा शून्यांकों का गुणनफल, फिर दिया है क्रमशः, मतलब पहला वाला जो है यहाँ पहले योग लिखा है तो पहला वाला हो गया शून्यांकों का योग यानी एक बटे चार, दूसरा वाला हो गया क्या माइनस एक शून्यांकों का गुणनफल। तो शून्यांकों का योग तथा शून्यांकों का गुणनफल दिया हुआ है, आपको Duighat bahupad प्राप्त करना है। तो Duighat bahupad आप कैसे प्राप्त करेंगे, देखिए इसको प्राप्त करने के लिए दो विधियां हैं। तो सबसे पहले मैं ये विधि आपको बताता हूँ, अगर आपको वो विधि अच्छा ना लगे तो दूसरा विधि भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए यहाँ दिया हुआ क्या है, शून्यांकों का योग, एक नंबर सबसे पहले हम लोग बनाते हैं शून्यांकों, शून्यांकों का योग। शून्यांकों का योग कल ही हमने बताया था क्या होता है, alpha plus beta, alpha plus beta, और अल्फा प्लस बीटा का मान दिया हुआ क्या एक बटे चार, ये दिया हुआ है। और अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला जानते हैं, अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी बटे ए, मतलब बराबर हम कर देते हैं माइनस बी बटे ए। तो माइनस बी बटे ए हो जाने का मतलब माइनस बी बराबर वन हो गया, माइनस बी बराबर हो गया वन और ये बराबर हो गया चार। और यहाँ पर आप एक चीज़ कर दीजिए, बी बराबर माइनस वन, ये माइनस को आप इस पार लेके आ जाइए, तो ये बी का मान हो गया और ये ए का मान हो गया। अब हमें सी चाहिए, तो सी के लिए क्या करेंगे, एक चीज़ और दिया है क्या, शून्यांकों का गुणनफल। तो हम लोग शून्यांकों का गुणनफल पहले प्राप्त कर लेते हैं। चलिए शून्यांकों का, शून्यांकों का गुणनफल ये होता है क्या, सी बटे ये, और सॉरी पहले हम करेंगे अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटे ए। तो अल्फा इंटू बीटा सी बटे ए, तो अल्फा इंटू बीटा का मान आपको दिया हुआ है पहले से, क्या दो है अल्फा इंटू बीटा का मान माइनस एक दिया हुआ है। देखिए ये पहला क्वेश्चन हम लोग बना रहे हैं ना, माइनस एक दिया हुआ है, तो इसका जगह हम लिख देंगे माइनस एक बराबर सी बटे ए। तो अब एक चीज़ यहाँ ध्यान दीजिए, ये हमारा पहले ही प्राप्त हो गया है चार, तो माइनस एक को हम माइनस एक बटे एक लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ ये आ रहा है एक और सी आ रहा है माइनस वन, लेकिन ये हमारे पास पहले से चार है, तो भी ऐसा तो संभव नहीं है कि एक जगह ये बराबर चार आएगा और एक जगह ये बराबर वन आएगा। तो आप क्या कीजिए, इस ये को भी आप चार बना दीजिए। कैसे चार बनाएंगे, आप कर दीजिएगा गुणे चार बाई चार। देखिए चार चार से ऊपर नीचे गुना कर देंगे तो अब सी का भी मान हमारे पास बदल जाएगा, तो सी बराबर हो जाएगा अब मेरे पास माइनस चार और ये बराबर हो जाएगा चार। देखिए ये बराबर यहाँ भी चार हो गया और ये बराबर उससे पहले भी हमारे पास चार आया था। तो चलिए सी का मान निकल गया, यानी हमारे पास क्या प्राप्त हो गया, इसको एक बार हम पुनः दोहरा देते हैं। ये बराबर हो गया चार और बी बराबर हो गया माइनस एक और सी बराबर हो गया माइनस चार। चलिए अब हम लोग Duighat bahupad, Duighat bahupad का सामान्य रूप, तो Duighat bahupad का सामान्य रूप क्या होता है, इससे पहले भी हमने बताया था। हम लिखेंगे क्या, Duighat bahupad, Duighat bahupad a x square plus b x plus c, ये इसका सामान्य रूप है, यानी व्यापक रूप है, जनरल फॉर्म है। तो ए का मान हम यहाँ से बैठा देंगे, ए बी सी का मान, तो ए का मान कितना है, चार है, तो ये हो जाएगा चार एक्स स्क्वायर प्लस बी का मान कितना है, माइनस वन है, तो हम प्लस यहाँ पहले से है तो हम माइनस वन और यहाँ पर एक्स कर देंगे। देखिए यहाँ दो चिन्ह आ गया ना, यहाँ पर आप ब्रैकेट का इस्तेमाल कर लीजिए के लिए प्लस सी, और सी का मान है चार। अब देखिए four x square plus minus, ये माइनस हो गया एक्स प्लस चार। देखिए ये Duighat bahupad आपको प्राप्त हो गया। देखिए यहाँ हमने गलती कर दिया, सी का मान है माइनस चार, तो देखिए सी का मान माइनस चार है ना, तो यहाँ माइनस चार पहले हम एक बार रख देते हैं, तब ये प्लस माइनस मिलके माइनस हो जाएगा, ये माइनस चार हो जाएगा। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। चलिए इसका जो वैकल्पिक विधि है वो मैं आपको लोगों को बता रहा हूँ, कैसे बनाएंगे। देखिए अल्फा प्लस बीटा हमारे पास दिया हुआ है क्या, अल्फा प्लस बीटा है एक बटे चार और अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है माइनस एक। तो चलिए हम लोग क्या करेंगे, द्विघात समीकरण का एक फॉर्मूला आप याद रखेंगे, द्विघात समीकरण, इसके लिए आपको ये फॉर्मूला याद रखना होगा, x square minus alpha into beta alpha into sorry alpha plus beta x plus alpha beta बराबर जीरो। ये समीकरण बना देंगे हम, इस विधि से आपको समीकरण ही बनाना होगा, तो सीधे बहुपद में रखिएगा तो नहीं होगा। समीकरण हम इसलिए बनाए जब किसी भी Duighat bahupad का शून्यांक यानी जीरोज अल्फा और बीटा हो, तो जब तक वो जीरो यहाँ पर बराबर नहीं करेंगे तब तक उसका शून्यांक तो निकलेगा नहीं। तो किसी भी Duighat bahupad को हम द्विघात समीकरण के रूप में लिख सकते हैं, बराबर जीरो होने का मतलब ये समीकरण बन गया। तो अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए x square minus alpha plus beta का मान कितना है, एक बटे चार है, तो एक बटे चार एक्स कर दिए, प्लस अल्फा इंटू बीटा का मान कितना है, माइनस वन है, माइनस वन कर दिए, बराबर हो गया जीरो। अब देखिए एक्स स्क्वायर माइनस एक बटे चार x plus minus minus one बराबर जीरो। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना आपको, ये जो एक बटे चार नीचे है इस चार को आपको हटाना है यहाँ से। तो इस चार को गायब करने के लिए हम क्या करेंगे, समीकरण के दोनों ओर चार से गुना कर देंगे। तो हम लिखेंगे क्या, दोनों ओर चार से गुना करने पर, दोनों ओर चार से गुना करने पर चलिए हम चार से गुना कर देते हैं। देखिए यहाँ चार से गुना करेंगे तो यहाँ हो जाएगा क्या, चार एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ हो जाएगा चार गुना चार से तो हम गुना कर रहे हैं, सब में गुना करेंगे, चार गुना एक बटे चार एक्स माइनस वन गुना चार बराबर जीरो गुना चार। देखिए चार से पूरा इस पार और उस पार दोनों पर गुना कर दीजिए। तो अब यहाँ हो गया क्या, चार एक्स स्क्वायर। अब देखिए ये चार चार खत्म हो जाएगा तो माइनस एक्स बच जाएगा और माइनस चार एकम चार बराबर जीरो। ये द्विघात समीकरण प्राप्त हुआ, लेकिन आपको द्विघात समीकरण नहीं बनाना है, आपको Duighat bahupad बनाना है। तो आप यहाँ एक बार पुनः लिखिए Duighat bahupad, Duighat bahupad बराबर हो गया चार एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और माइनस चार। ये आंसर हो गया आपका। यहाँ पर आप आंसर लाके नहीं छोड़ेंगे क्योंकि आपको द्विघात समीकरण नहीं मांगना है, आंसर में आपको Duighat bahupad मांगना है। तो चलिए देखिए दोनों आंसर समान आ गया। ये हो गया four x square minus x minus four, और वहाँ भी आया था क्या, four x square minus x minus four. चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए एक्सरसाइज 2.2 का एक बना लिए। अब दो नंबर सॉल्व करते हैं। दो नंबर में दिया है कितना, मूलों का योग बराबर दिया है रूट टू, यानी अल्फा प्लस बीटा बराबर दिया है कितना, रूट टू। तो अल्फा प्लस बीटा दिया है रूट टू, तो इसको हम करते हैं क्या, माइनस बी बटे ये, माइनस बी बटे ये। तो रूट टू को हम रूट टू बटे वन लिख सकते हैं, यानी रूट टू बटे वन बराबर माइनस बी बटे ये। तो इसको आप यहीं अभी फिलहाल रहने दीजिए। उसके बाद देखते हैं अल्फा इंटू बीटा। चलिए यहाँ बना लेते हैं अल्फा इंटू बीटा। ये प्रश्न में दिया है कितना, one by three, one by three. तो अल्फा इंटू बीटा का मान होता है सी बाई ये बराबर हो गया कितना, वन बाई थ्री। अब देखिए यहाँ पर ये का मान तीन आ रहा है और यहाँ पर ये का मान वन आ रहा है, तो ये को तो समान करना होगा। एक जगह ये का मान तीन, एक जगह ये का मान एक तो हो नहीं सकता है। तब हम लोग इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर देंगे, थोड़ा सा चेंज कर देंगे। ऐसा चेंज करेंगे कि फिर इसका वैल्यू या इसका मान बिल्कुल ना बदले। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको तीन बनाने के लिए यहाँ तीन से गुना करेंगे। यहाँ जब तीन से गुना करेंगे तो यहाँ भी तीन से गुना करना होगा। तो रूट टू गुने तीन बटे एक गुना तीन, देखिए तीन बाई तीन, इसको काट देंगे तो फिर एक हो जाएगा। इसका मतलब इसका मान में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, बराबर माइनस बी बाई ये। अब देखिए दोनों समान हो गया। अब यहाँ पर आप ले लीजिए, देखिए यहाँ हो गया रूट थ्री रूट टू बराबर हो गया कितना, minus b three root two बटे थ्री बराबर माइनस बी बटे ये। अब देखिए ये बराबर हो गया थ्री और बी बराबर हो गया थ्री रूट टू और सी बराबर हो गया सी बराबर एक। ये बराबर थ्री तो यहाँ भी है। तो चलिए अब हम लोग द्विघात समीकरण ये सॉरी Duighat bahupad निकाल लेते हैं। तो Duighat bahupad निकालने का फॉर्मूला जो है वो उसका समान रूप लिख दीजिए। आप यहाँ लिखिए Duighat bahupad A x square minus b x A sorry plus b x plus c, ये Duighat bahupad हो गया। तो ये का मान कितना है, तीन है, तीन x square plus b, b का मान कितना है, थ्री रूट टू। चलिए सॉरी यहाँ थोड़ा गलती हो गया, देखिए यहाँ माइनस बी बटे ये है, तो माइनस बी बटे ये है तो बी का मान यहाँ पर माइनस आ जाएगा, यहाँ ये चीज़ आप ध्यान देंगे। तो बी का मान कितना हो गया, माइनस थ्री रूट टू, ये माइनस इस पर आ जाएगा, तो minus three root two b का मान हम यहाँ लिख देते हैं minus three root two, x है तो एक्स भी डाल देंगे, प्लस सी का मान है वन। अब देखिए कितना हो गया, थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ ब्रैकेट का इस्तेमाल कर दीजिए क्योंकि दो चिन्ह एक साथ आ गया, plus minus minus three root two x plus one. देखिए ये Duighat bahupad प्राप्त हो गया। चलिए इसका अब हम लोग वैकल्पिक विधि निकाल लेते हैं। वैकल्पिक विधि से आप कैसे निकालेंगे, हो सकता है आपको वही तरीका अच्छा लगे। तो चलिए अल्फा प्लस बीटा एक बार हम पुनः उतार लेते हैं। अल्फा प्लस बीटा बराबर रूट टू और अल्फा इंटू बीटा बराबर दिया है वन बाई थ्री। तो Duighat समीकरण का फॉर्मूला आप लिखिए, Duighat bahupad. चलिए बहुपद करते हैं, अगर समीकरण बनाना होगा तो बाद में हम बना देंगे। Duighat bahupad बराबर होता है कितना, x square minus alpha plus beta x plus alpha beta, ये होता है Duighat bahupad का फॉर्मूला, इसको आपको याद रखना होगा। तो एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए अल्फा प्लस बीटा का मान दिया हुआ है आपके पास क्या, two two x plus alpha beta का मान दिया है कितना, वन बाई थ्री। देखिए यहाँ भी थ्री आपका आ जाता है, इसका मतलब थ्री आपको नहीं चाहिए भाई, ये बटे थ्री जो है इसको आपको हटाना होगा, यहाँ पर आपका आंसर मैच नहीं करेगा। तो अब इसको समीकरण बनाना होगा इसको हटाने के लिए। तो अब यहाँ लिखिए क्या, Duighat समीकरण, Duighat समीकरण ये बराबर हो गया कितना, x square minus root two x plus one by three बराबर जीरो। जीरो कर दीजिएगा तो ये समीकरण बन जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, दोनों पक्षों में तीन से गुना कर देंगे। दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में तीन से गुना करने पर, चलिए दोनों पक्षों में तीन से गुना कर दीजिए, तो यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ भी थ्री से गुना करेंगे, three root two x plus, देखिए यहाँ तीन से यहाँ अगर हम गुना करेंगे तो ये तीन और तीन कट जाएगा तो बच जाएगा कितना, एक बच जाएगा, बराबर जीरो गुना थ्री, तो जीरो गुना थ्री करेंगे। चलिए यहाँ एक बार तीन रख ही देते हैं क्योंकि तीन तो हमारे पास आ रहे हैं, जीरो गुना थ्री तो बराबर ये जीरो हो जाएगा। आप इसको सीधे डायरेक्ट जीरो लिख सकते थे, तो चलिए आप कर दीजिए Duighat bahupad, आप सीधे लिख दीजिए Duighat बहुपद three x square minus three root two x plus one, ये आंसर आपका होगा। यहाँ पर ये आंसर नहीं होगा क्योंकि ये समीकरण बना हुआ है। तो देखिए दोनों आंसर मिलान हो गया। आपको जो विधि अच्छा लगे आप उसी विधि से बनाइएगा, हम दोनों विधि आपको बताते चले जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन दो का तीन नंबर हम लोग सॉल्व करेंगे। तीन नंबर में क्या दिया है, मूलों का योगफल यानी अल्फा प्लस बीटा ये बराबर जीरो दिया हुआ है और, और अल्फा इंटू बीटा बराबर रूट पाँच दिया हुआ है। ये दोनों चीज़ दिया हुआ है, आपको द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना होता है फॉर्मूला में, माइनस बी बटे ए। चलिए अल्फा प्लस बीटा का मान कितना दिया है आपके पास, जीरो बराबर माइनस बी बटे ए। तो देखिए जीरो बटे वन हम कर सकते हैं इसको, तो माइनस बी बराबर यानी बी बराबर जीरो माइनस इस पार दे उस पार दे तो जीरो होना ही है, बी बराबर हो गया जीरो और ये बराबर हो गया वन। चलिए अब हम अल्फा इंटू बीटा को लेते हैं। अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है कितना, सी बटे ए, और अल्फा इंटू बीटा का मान आपके पास दिया कितना, रूट पाँच बराबर सी बटे ए। तो रूट पाँच को हम वन लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ भी आ गया ये बराबर वन और सी बराबर हो गया रूट पाँच। अब यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ ये बराबर वन आ गया, यहाँ भी ये बराबर वन आ गया, तो ये बराबर वन गया, सी बराबर रूट पाँच हो गया और बी बराबर यही लिख देते हैं एक साथ, बी बराबर जीरो हो गया। तो चलिए हम लोग तीनों मान को बढ़ाते हैं। यहाँ लिखते हैं Duighat bahupad, Duighat bahupad का सामान्य रूप ये x square plus b x plus c. चलिए ये का मान कितना है, वन है, तो one x square plus b, b का मान कितना है, जीरो है, तो जीरो गुना एक्स प्लस सी का मान है कितना, रूट पाँच। देखिए वन एक्स स्क्वायर का मतलब हो गया कितना, एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स गुना जीरो बराबर जीरो हो जाएगा, तो जीरो को हम लोग और नहीं लिखेंगे क्योंकि जीरो को जोड़ेंगे तो तो जीरो ही हो जाएगा, प्लस रूट पाँच। देखिए ये आपका उत्तर निकल गया। चलिए ये निकल गया Duighat bahupad. चलिए इसका भी हम लोग वैकल्पिक विधि देख लेते हैं, वैकल्पिक विधि से इसको हम लोग कैसे निकालेंगे। चलिए यहाँ हम एक लाइन काट देते हैं ताकि आप समझ जाएंगे कि अलग अलग विधि है। वैकल्पिक विधि में देखिए अल्फा प्लस बीटा हमारे पास दिया हुआ है, अल्फा प्लस बीटा है जीरो और अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है रूट पाँच। तो Duighat, Duighat bahupad कितना है, x square minus alpha plus beta x plus alpha beta, यही है Duighat bahupad. ये फॉर्मूला आपको याद रखना होगा।
X square minus alpha beta का मान कितना है, जीरो है, तो जीरो गुना एक्स हो जाएगा प्लस अल्फा इंटू बीटा का मान है रूट पाँच, तो ये तो जीरो बन जाएगा भाई। तो एक्स स्क्वायर और प्लस रूट पाँच, देखिए एक्स स्क्वायर प्लस रूट पाँच वहाँ भी आ गया, एक्स स्क्वायर प्लस रूट पाँच यहाँ भी आ गया, यही आपका आंसर निकल गया। चलिए अब हम लोग क्या क्वेश्चन नंबर, चलिए अगला तीन क्वेश्चन बच गया, अगला तीन क्वेश्चन में दूसरा दिन बना दूंगा, आप इस तीन क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेंगे, चाहे आपको ये वैकल्पिक विधि अच्छा लगे या पहला वाला विधि अच्छा लगे, जो विधि आपको अच्छा लगे उस विधि से आप Duighat bahupad को निकाल लेंगे। और वीडियो का पीडीएफ यदि देखना है आपको तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल में चलेंगे, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा। वीडियो यदि समझ में आता है तो उसको सब्सक्राइब कर दें, अगर समझ में नहीं आता है तो उसमें कमेंट जरूर कर दें।